Hi friends, कैसे आप लोग, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे तो कल मैं shopping करने गई थी, plants लोने बिलकुल ने गई थी, but जब आपको plants अच्छे लगने लगते तो आपको मन इसे Just you go and buy the plants, तो ये मेरे कुछ नए plants है, तो आज हम मिलेंगे अपने नए friends से, तो चले, start करते आज का video guys तो ये जो पहला plant है, ये मैंने लिया, ये fern है इसका price मुझे, शायद मुझे 80-90 rupees के according मिला था और मुझे बहुत दिन से ये चाहिए था, और जैसे मुझे दिखा, मैंने इसे ले लिया फिर second is the aclipha, इसका green color में पस था, but I didn't have the red one, so ये वाला और सबसे बहुत जो प्यारा मुझे फ्लावर कल मिला, that is the lily, इसका ये white color मिला, ये pink color मिला और इसके मैंने 4-5 plants खरीद लिये, और मैं इसको, till this time waiting कि मैं इसको अपने garden में grow करूँ और ये जो turtle vine है, इसकी cutting हाला कि मैं ले के आई थी, बट वो इतने धीरे-दीरे grow हो रही थी कि उसका जो hanging बंते-बंते बहुत दिन हो जाते तो मैंने एक plant ये लेके नया में आ गई अब इसको, I will be using as a hanging, turtle vine बहुत अच्छे से लंबे strings में grow होता है, बहुत प्यारा लोग देता है, आप भी से अपने घर में बहुत easy लगा सकता है, फिर I got one, this is the pentas, ये देखिए, ये जो pentas है, ये वाइट कर लेके flowers देता है, और क्या ये पूरे all season, मतलब ये 12 मासी flower है, तो अगर आपको एक permanent flower चाहिए, तो आप इसक बिल्कुल लेके आ सकते हैं, फिर कल मुझे बहुत सारी coleus की varieties मेली, ये देखिए, इसका green और ये जो maroon variegation है, और इसकी leaves जो जो pattern है, वो बहुत अलग है, जो normal होती है, उससे थोड़ा different है, and it is quite impressive, the second one I got is this, जिसका pure maroon है, ये भी बहुत प्यारा और अलग लुक देता है, the third one is this one, then again it is a green and maroon और ये भी बहुत प्यारा दिख रहा था, so I could not resist, और मैंने बहुत सारे plants करी लीजिए, इधर ये जो है, ये hybrid hibiscus है, इसका pink color है, ये कल बहुत अच्छे से खिला हुआ था, और ये new bloom भी जल्ड आ जाएगी इसमे, I got this one, this is a white rose, white rose की अलग ही बात होती it's feel like pure and so nice, this one is the again coleus, इसका भी जो variegation है, ये थोड़े different type में, जब आप प्लांट लवर हो जाते हैं, तो आपको हर जगा, means movies में, आप जब किसी के घर जाते हैं, आपको हर जगा, इसे लगते है plants, अच्छे ये मेरे पास नहीं, I should get one, तो मुझे भी जाद एडिक्शन हो र तो और plants एकते हैं guys, see this one, ये थोड़ा ज़ादा costly मिला, because it is a succulent और ये थोड़ा सा hardy plant है, और you know succulents थोड़े से ज़ादा expensive होते हैं, but कोई नहीं, इसका baby plant भी दर से grow हो रहा है, उश उश चलने की जगा दो, here I have the baby pink rose, अभी अगर आपको cuttings तयार करनी हैं, तो आप rose लेकर आजएं, क्योंकि बारिश के मौसम में, they grow well, ये जो rose है guys, ये all season वाले हैं, कश्मीरी गुलाव करके, जो भाईया ने मुझे दिया है, I hope ये अच्छे से grow करेंगे, नहीं पता, उनके पास इतने अच्छे से grow हो जाते हैं, हम जब लेकर आते हैं, तो थोड़ा सा फ्लावरिंग डिफिकल्ट हो जाती है, but we will try to grow it best, ये जो है, ये spider plant है, but spider plant भी दो टाइप का आते हैं, जो पहला होते हैं, जो पतली पतली जो ऐसे होती धारिया, और ये जो है थोड़ा सा मोटू है, ये थानी हमारे प pure ceramic, and see this one also, ये जो है, ये भी white में है, and it is very attractive, ये भी पूरा से में का है, and here is one more, ये है yellow color का, अभी plants खत्तम नहीं हुए हैं, I have some more plants, ये देखें, ये light green में, white का जो था, टिंच, ये बहुत जादा अच्छा लग रहा था, so I bought this one more collies, एक और collies भी है, ये थोड़ा pinkish में हैं, तो collies की बहुत सारी varieties हमारे पास आ चुकी है, ये भी hibiscus है, और इसका color भी dark pink है, I think, ये लीलियम के flowers हैं, this I got the tulsi वाला gumla, ये देखें, अच्छा है ना, ये एक और spider plant लिया और ये देखें, ये जो है, ये हमारा फिर से pink panthas है, वहाँ पे white दिखाया था, यहाँ पे pink दिखाया है, ये भी पूरे साल flowering देगा, तो it's a good choice, ये जो है, ये कुछ snake plant type का लग रहा था, और you can say moringa, जो munga होता है, उसके type का, I don't know exactly, इसका नाम नहीं पता, बट ये थोड़ा अलग type का plant दिख रहा था, ये भी hardy है, succulent है, और काफी महंगा भी है, but ठीक है, when you love plants, you buy them, here see the pink rose, it is very beautiful, ये देखिया, और ये जो गमला है, ये भी देखिया, ये रॉयल ब्लू कलर का है, I could not resist buying this, so, ये मैंने ले लिया, और ये बॉन साइटर, देखिये, it is very attractive, ये बहुत अच्छा दिख रहा था, ये मुझे शायद 120 के around cost हुआ, but मुझे हमेशा से बॉन साइटर ग्रो करना था, so I bought this one also, so, one more, one more, I have this paddy lanthus, ये भी बहुत hardy type का है, तो ये मुझे लगता हर season में ही grow करेगा, तो ये थी आज की मेरी plant जो मैंने buy के थे, I hope कि आपको इनको देखने में खुशी हुई होगी, मुझे लेने में भी खुशी हुई, तो guys, आप भी अपने घर को plants से grow कीजे, it feels very good, एक बर आपने अगर plants लगाना start कर दिया, then it's never stopping, it's never going to end, आप just लगाते जाएंगे and you will feel more good, तो जो plants है वो आपको बहुत अच्छी feeling देते हैं, आपके घर को greenery देते हैं, आपको fresh oxygen देते हैं, तो plants लगाने के बहुत सारे benefits है, हम फिर मिलेंगे आपके साथ next वीडियो में, तब तक हमारे साथ बने रहे,